नमस्कार बहुत स्वागत आप देख रही हैं नेक्स्ट नाइन भक्ति सागर में हूँ अकाश जी हाँ नेक्स्ट नाइन भक्ति सागर की स्पेशल रिपोर्ट में आज हम बात करने वाले हैं आपके जन्म से जुड़े कुछ ऐसे खास बातों के बारे में शायद ये आपको बता होगा ये तो आप जानते ही हैं कि हमारा जन्म जब होता है तो इस दुनिया में कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें हमें धार्मिक दरश्टी से सौप दी जाती हैं जिनका हमें ग्यान नहीं होता है लेकिन अगर इनको छोटी-छोटी बातां को ध्यान में रखा जाए तो इससे लाब जरूर होते हैं आपको बता दें हर वार यानि की हर दिन के हिसाब से जातक को व्यक्ति को जन्म के अनुसार का पता चलता है कि उसका जन्म अगर इस दिन हुआ है तो उस पर क्या-क्या प्रभाव रहने वाले हैं क्या-क्या शुभ और अशुभ बातें उसके ज पूरा पता लगा सकते हैं तो चलिए आपको बताते हैं अगर आपका जन्म स्वामवार के दिन जो व्यक्ति जन्म होता है वो चंद्र का प्रभाव उन पर रहता है ऐसे व्यक्ति का स्वभाव बहुत जादा शांत तथा आध्यात्मिक विचारों से संपन रहता है जिहां जो व्यक्ति मंगलवार को जन्मे होते हैं उन पर मंगल ग्रह का प्रभाव रहता है ऐसे व्यक्ति का यदि मंगल खराव है तो वह तामसी प्रवर्टी का होगा तथा सधा क्रोधी जिद्धी स्वभाब का ऐसा व्यक्ति रहता है गुस्से वाला होता है और वो काफी जादा क्रो गुरुवार को जन्मे व्यक्ति गंभीर चिंतन करने वाले और धार्मिक स्वभाव से संपन होते हैं, जी हां उसके स्वभाव में मिलनसारिता और सर्वहिताय की भावना हमेशा रहती है, वो सभी का भला चाहते हैं और काफी जादा मिलनसार भी होते हैं, वहीं शुक्रवार को जन्मे व्यक्ति कलाप्रिय और तेज बुद्धी के होते हैं, आधुनिक विचारों को महत्व देने वाला और स्वभाव से वनम्र होते हैं, ये उनकी खासियत होती है, वहीं आपको बता दें, जो व्यक्ति शनिवार के दिन जन्मे होते हैं, वो व्यक्ति न्याय प्रिय कलाप्रिय और कर्मवान होते हैं इस पश्चवादी और सिधान्त प्रिय स्वभाव का ऐसे व्यक्तियों का हमेशा स्वभाव रहता है वहीं आपको बताते चलें कि रवीवार को जन्मे व्यक्ति पर सूर्य का प्रभाव रहता है ऐसे जाता का स्वभाव निर्भीक लेगिन उदार रहता है तो ये आपकी जन्म के हिसाब से आपके स्वभाव होते हैं कि किस-किस प्रकार से आपको अपने जन्म के आधार या दिन के हिसाब से आपके स्वभाव के बारे में हमने पूरा आपको बताया तो आज के इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही हम फिर आजर होत तब तक के लिए आप देखते रहें बने रहें नेक्स्ट नाइन वक्ति सांगत के साथ नमस्कार